Next one is spy dialer dot com. इस पे आप रिवर्स फ़ोन लुकअप भी कर सकते हो, पीपल भी सर्च कर सकते हो, एड्रेस भी देख सकते हो और ईमेल एड्रेसेस को भी लुकअप कर सकते हो। जैसे कि आपको याद हो प्रीवियस कुछ लेक्चर्स में हमने रिवर्स फ़ोन लुकअप की कोशिश की है, लेकिन ज़्यादातर जो होते थे वो हमें रीडायरेक्ट करते थे टू पेड सर्विसेज, ठीक है। और हमें मोस्टली जो इन्फॉर्मेशन दिखाई जाती थी वो सिर्फ हम मोस्ट पहुँचे थे इनिशियल्स पे, ठीक है, कि कौन कौन से इनिशियल्स हैं फर्स्ट नेम के और लास्ट नेम के, लेकिन हमें फुल नेम का पता उसमें नहीं लगा था, ठीक है। स्पाई डायलर में हमें डिफरेंट चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं, जैसे कि reverse phone lookup with full name, ठीक है, और उसके साथ जो है वॉइस मेल भी इसमें आपको सुनवाया जाता है उसी नंबर का, ठीक है, कि उस बंदे ने जिसका वो नंबर है उसने कौन सा वॉइस मेल लगाया है। अक्सर जो वॉइस मेल्स वगैरह होते हैं, खैर यहाँ तो वो सर्विस इतनी पॉपुलर नहीं है वॉइस मेल की, लेकिन अगर यूएस में देखा जाए तो जो वॉइस मेल्स होते हैं, जब हम कॉल करते हैं किसी को और वो बिज़ी वगैरह होता है या वो फ़ोन नहीं उठाता, तो वो बताता है अपना नेम और बताता है अगर आपको काम है तो टोन के बाद अपना वॉइस मेल जो है वो आप भेज दें, ठीक है। फिर जो भी वॉइस मेल होता है वो उसे मिल जाता है जब भी वो फ़ोन को यूज़ वगैरह करता है। तो इसमें वो भी सर्विस अवेलेबल है फॉर फ्री, ठीक है। आप नंबर टाइप करके देख सकते हो कि वॉइस मेल जो है उस यूज़र का वो कौन सा है, ठीक है। अगर तो उसने अपना खुद वॉइस मेल लगाया हुआ है तो वो उसकी अपनी आवाज़ में होगा, अपना इंट्रोडक्शन देगा और बताएगा कि टोन के बाद अपना वॉइस मेल लीव कर दें। अगर कंपनी की तरफ से है तो कंपनी की लड़की वगैरह लड़का वगैरह ही बोले। चलो तो एक नंबर सर्च करते हैं जो कि मैं पहले ही कर रहा हूँ काफ़ी देर से। प्रोबेबली आपके लिए ब्लर शो होगा ये, क्योंकि मैं आपको वो नंबर नहीं दिखाना चाहता। अच्छा, तो ये नंबर हमने एंटर किया है, यहाँ पे आ गया है कि you entered cell number this one, ठीक है। और हमारे पास जो है यहाँ पर ऑप्शंस हैं कुछ। हेयर वॉइस मेल मीन्स कि आप वॉइस मेल को सुनना चाहते हैं, नेम लुकअप मीन्स कि आप नेम देखना चाहते हैं, फोटो लुकअप वगैरह वगैरह, आगे मतलब कि तस्वीर वगैरह देखना चाहते हैं, ठीक है। Search for social network photo associated with this number, phone phone spam, अगर ये फ़ोन जिसका नंबर है वो स्पैमर है तो वो भी आपको बताया जाएगा। तो अच्छा, हम नेम लुकअप को करते हैं और इसी नंबर को करते हैं हम सर्च।
अच्छा, तो ये हमें बता रहा है डिटेल और उसकी डिटेल एग्जैक्ट, एग्जैक्ट है, ठीक है। ये फुल नेम मुझे बता रहा है ये इस नंबर का, जो कि बिल्कुल ठीक नेम है, ठीक है। I can confirm that ये उनका ओरिजिनल नेम है जो उनके पासपोर्ट पे है, जो उनके आईडी कार्ड पे है, ठीक है, और लोकेशन भी बता रहा है, ठीक है। ये फुल नंबर हमें ये सर्विस प्रोवाइड कर रही है। I don't think कि लिनक्स की टूल्स के, ए, बाहर बाहर कोई सर्विस है जो कि इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है फॉर फ्री, ठीक है। उसके बाद फ़ोन डिटेल्स में click here to get more information on this number, ठीक है, कि अगर आप लोकेशन जानना चाहते हैं या फिर आप वॉइस मेल हेयर करना चाहते हैं तो हम करेंगे here voice mail. Voice mail इसका करंटली जो है वो अनअवेलेबल है और ये बोल रहे हैं कि ट्राइंग अगेन वोंट हेल्प, लेकिन I was literally checking it a week ago और, अ, ये जो वॉइस मेल है इसी नंबर का वो परफेक्टली वर्क कर रहा था, ठीक है। अनअवेलेबल की वजह ये भी हो सकती है कि अभी वॉइस मेल जो है वो अनअवेलेबल है उसके लिए, ठीक है, इन फ्यूचर वो अवेलेबल होगा, या फिर ये भी हो सकती है कि इन्होंने ये सर्विस जो है वो डिसकंटिन्यू वगैरह कर दी है, इसलिए शायद कह रहे हैं ट्राइंग अगेन वोंट हेल्प, कोई पता नहीं लगता, ठीक है, कभी भी जो है सर्विसेज वगैरह डिसकंटिन्यू हो जाती हैं। तो अगेन I think शायद इसी का, I am suspecting, suspecting के शायद इसी का अभी अनअवेलेबल है और फ्यूचर में वो अवेलेबल हो सकता है। उसके बाद जो था हमारे पास ऑप्शन फ़ोटो लुकअप का, उससे हमारे हमारे पास जो है वो ये रिज़ल्ट आया है। और ये जो रिज़ल्ट है इसमें फ़ोटो तो नहीं दिखाई गई, एक मैप दिखाया गया है जहाँ पे ये नंबर स्पॉटेड हुआ है लास्ट, ठीक है। उन्होंने सोशल नेटवर्क से देख के ये नंबर जो है वो देखा है। और जहाँ पर उनकी लोकेशन है, ये लोकेशन उनके आसपास ही है, ठीक है, maybe they were visiting here, ठीक है, तो ये लोकेशन उनके आसपास ही है, तो that can be the case too, ठीक है, क्योंकि इन्होंने तस्वीर नहीं दिखाई, फ़ोटो नहीं दिखाई सोशल मीडिया से, इनको नहीं मिली, लेकिन फिर भी, अ, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है ऑन सरफेस वेबसाइट, ठीक है, टूल्स के अलावा, ठीक है, हम एक वेबसाइट से ये इन्फॉर्मेशन हासिल कर रहे हैं, मींस कि हम किसी भी डिवाइस पे कहीं भी यूजिंग इंटरनेट कनेक्शन इस इंफॉर्मेशन को हासिल कर सकते हैं। हमें काली लिनक्स भी इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं, वर्चुअल मशीन्स भी इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं, कुछ भी इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं, just simply visiting a website हम इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन जो है वो हासिल कर सकते हैं ऑफ ऑफ फ़ोन Number.